प्यारे प्रदेश प्रास्यों नमस्कार पुरे देशपर में लोगडाउन 4.0 समाप्त हुआ है पिछले कल और आज से पुरे देशपर में अनलोक बन की शुरुआत हुई है मुझे आप सब को ये बताते हुए प्रसंता है कि करोना वारस के इस दौर में से गुजरते हुए अब आम जन जीवन ठीक परकास्य सुचारू रूप से चल सके उस द्रिष्टी से कुछ महत्तो पुरून निर्ने केंदर सरकार ने लिये हैं और केंदर सरकार के साथ साथ में ह हिमाचल परदेश सरकार की और से भी लिये हैं हिमाचल परदेश में हमने पिछले कल निर्ने लिया कि जो हमारी पॉब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो सुचारू रूप से आज से सभी सट्कूं पर चलना शुरू हो जाएगी यानि कि बसें चाहे वो सरकारी बसे हैं चाहे वो परतिशत औकुपैंसी रहेगी यानि कि पूरी बस में अगर बावन सीटे हैं तो बावन की बावन सीटे नहीं बरी जाएगी और उसमें 60% साथ परतिशत ही लोग उसमें बैठेंगे ताकि सोशल डिस्टेंसिंग को हम जो है मैंटेन कर सकें यह बहुत आवश्यक है और उस के साथ साथ में ये भी हमने क्याल किया कि बस में चड़ने वाली हर सुवारी मासक का इस्टे माल करेगी अगर बिना मासक कोई जाएगा तो उनको बस में जाने की अनुमती नहीं होगी इसी के साथ एक जिले से दूसरे जिले में जाने की बेवस्ता पहले पर्मिट के मादियों से थी पास के मादियों से थी अब आज से हम उसे बेवस्ता को समाथ कर दिया है एक जिले से दूसरे जिले में बेना पास के आप जा सकते हैं और इसमें किसी प्रकार की आपको कोई रुकावट नहीं होगी लेकिन उसके बाब दूद बाहर के परदेश से हिमाचल परदेश में आने वाले व्यक्ति को हिमाचल परदेश में पास लेना होगा ताकि हम सुनिश्चित कर सकें कि उप्त व्यक्ति कहां से आ रहा है और आने के प्रशात क्या उसको हों कॉरिंटीन में भेजना है या फिर उसको इन्स्टियूशन कॉरिंटीन में भेजना है हमने ये भी तैय किया, खास्तोर से देश के कुछ हिस्से, जहां करोना वारिस के मामले बहुत बड़ी संख्या में हैं, वहां से कोई गत्ती आता है, तो उनको इंस्ट्यूशन कॉरिंटीन में भेजा जाएगा जहां मामले कम हैं, वहां उनको होम कॉरिंटीन भेजने की व्यवस्ता पर हमने निर्ने किया हैं, पिछले बहुत लंबे समय से हमारे सारे मंदिर और धार्मिक प्रतिष्ठान जो है बंद पड़े हैं, अब हमने निर्ने लिया कि 8 तारिक से, यानि कि 8 जून से हिमाचल परद कई है कि सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क का इस्तेमाल और उसके साथ साथ में एहतियात और सावधानी के साथ जा करके हम दर्शन कर सकते हैं, लेकिन मैं यहां पर यह भी स्पष्ट करना चाहता हूं कि अभी तक ये मंदिर, ये धार्मिक स्थान जो हमने खोले हैं, उन में सि कोई प्रेटक, बाहर से कोई लोग आकर के इन मंदिरों में अभी तक फिलहाल नहीं जा सकेंगे, इसके साथ हमने एक और निर्णय लिया है कि हिमाचल परदेश के होटल और रेस्टोरेंट वो भी हम आठ तारिक से खोल रहे हैं, लेकिन हिमाचल परदेश में होटल और रे लोग हिमाचल परदेश में किसी काम के सिलसिले में आते हैं, वो लोग इन होटल में रह करके और वहां पर खाना खा सकते हैं, वहां पर रह सकते हैं, लेकिन मैं ये भी स्परश्च करना चाहता हूँ कि रेस्टोरेंट में भी 60% के पैस्टी ही हम जो है यूटिलाइज कर सक सकते हैं, प्रियोग कर सकते हैं, हमने एक और भी निर्ने लिया है, अभी हिमाचल परदेश में शिक्षन संस्तान नहीं खुलेंगे, इसके बारे में जो निर्ने हम लेंगे वो जुलाई के माह में लेंगे, मैं आप सब का बहुत सायोग मिला है, हम इस दौर को पार करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, बहुत तेजी से जो करोना वारिस के जो पॉजिटिव केसिज हैं, उनके स्वास्ते में सुधार हो रहा है, और मैं उमीद करता हूँ, बहुत जल्दी हम जो है हिमाचल परदेश में करोना वारिस के उस दौर से बाहर निकलने की परिस्थिती म हो पाएंगे, मैं उन सभी भाई बैनों से निवेदन करना चाहूंगा, जो विशेश तोर से दूसरे परदेशों से हिमाचल परदेश में अपने घर पहुंचे हैं, अगर आप होम कॉरिंटीन में हैं, अगर कॉरिंटीन का टाइम उनका पूरा नहीं हुआ है, तो पूरी स कॉरिंटीन में हमारे भाई बैन हैं, उनको थोड़ी कटनाईयों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन उन कटनाईयों का सामना करते हुए आप हमको पूरा स्वयोग देंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ, और हिमाचल परदेश के सभी करोना वार्योर्स को अभी मैं आभ अभारवेक्ट करता हूँ, एक बार फिर से मैं आप सब के स्वयोग के लिए अभारवेक्ट करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जैहीं, जैहीं माचल,